हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगी आप ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। देखिए, आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है आपका भाग्य आपको क्या बनाना चाहता है, क्या है सच्चाई। दिल से कोई एक सिक्का चुनना है, उसके बाद देखेंगे आपके भाग्य में क्या लिखा है और क्या बनाना चाहता है आपका भाग्य और क्या बनना चाहते हैं आप। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जल्दी से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। स्क्रीन पर तीन कॉइन्स आपको दिखाई दे रहे होंगे। फर्स्ट नंबर पे पाँच रुपये का कॉइन है, सेकंड नंबर पे टेन रुपीज़ और थर्ड नंबर पे एक रुपये का कॉइन है। इन तीनों में से कॉइन चूज़ कर लीजिए, उसके बाद हम देखेंगे आपका भाग्य आपको क्या बनाना चाहता है, क्या कहने चाहते हैं ईश्वर आपसे, Tarot कार्ड आखिर क्या संदेश दे रहे हैं आपके फ्यूचर के लिए। तो चलिए करते हैं शुरुआत। फर्स्ट नंबर की बात करें, जिन्होंने भी पाँच नंबर का कॉइन चूज़ करा है तो आपके लिए यही कहना चाहेंगे दोस्तों, भाग्य हमेशा आपके साथ है, भाग्य हमेशा आपके पक्ष में है। जो आप चाहते हैं वो आपको ज़रूर मिलेगा, जो आप बनना चाहते हैं वो आप ज़रूर बनेंगे। देखिए, आपका जो स्वभाव है ना तो बहुत ज़्यादा पाने का है, ना ही बहुत ज़्यादा लो क्लासेस है, मतलब आप मिडिल क्लासेस व्यक्ति हैं। आप हमेशा दाल रोटी खाने पर, चैन की नींद आने पर विश्वास रखते हैं। बहुत बड़े सपने आपके नहीं हैं, लेकिन फिर भी आप ज़िंदगी में बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी ज़रूर पाएंगे, बहुत बड़ी उपलब्धि आपको मिलेगी। लाइफ में सब कुछ होगा आपके पास, आपकी ज़िंदगी ऐशो आराम वाली होगी, लेकिन फिर भी आपको घमंड नहीं होगा। आप ऐसे इंसान रहेंगे जो अपने पैसों का कभी दुरुपयोग नहीं करेंगे, जो अपने पैसों का कभी भी फिजूल खर्ची नहीं करेंगे। हमेशा पैसों को तोल मोल के खर्च करना, चाहे कितना ही बड़ा हिसाब हो, चाहे कितनी ही बड़ी बात हो, लेकिन हर जगह आप पैसों का तोल मोल के हिसाब करते हैं, क्योंकि ये आदत आपको बहुत जल्दी आगे बढ़ाने वाली है। देखिए, जीवन में हमेशा जो इंसान पैसों की कद्र करता है, जो वैल्यू समझता है पैसों की, पैसा उसकी वैल्यू समझता है। तो अगर आप चाहते हैं कि भाग्य आपकी वैल्यू समझे तो उसके लिए आपको टाइम और पैसा दोनों की वैल्यू को समझना होगा, और आपके अंदर वो चीज़ है। बहुत ज़्यादा बड़े सपने नहीं हैं, लेकिन आप दिल के बहुत अच्छे इंसान हैं, व्यवहारिक इंसान हैं, सकुशल इंसान हैं। आप हमेशा लोगों को सही राय देने पर विश्वास करते हैं। आप कभी भी किसी को दिखावा नहीं करते हैं। आप हमेशा चाहते हैं कि कोई आपकी तारीफ़ करे, लेकिन ऐसा होता नहीं है अधिकतर। लेकिन आप हमेशा अपनी जो भी कार्य रहता है, जो भी कार्य आप करते हैं या वो सभी दिल से करते हैं, मेहनत से करते हैं। पहली बात तो आप कार्य वही करते हैं जो आपको पसंद हो या जिसमें आपको इंटरेस्ट आ रहा हो, अन्यथा आप कार्य को छोड़ देते हैं। आलसी हैं थोड़े, कर्म प्रधान भी हैं, कर्म करने पर ध्यान देते हैं। आपको पता है कि जैसा बीज आप बोओगे वैसा बीज आपको मिलेगा, इसलिए आप हमेशा कर्म प्रधान रहते हैं, कभी किसी के साथ बुरा नहीं करते हैं, हमेशा सबके लिए अच्छा सोचते हैं, जीवन में हमेशा सबको आगे बढ़ने की प्रेरणा देते हैं, लाइफ में खुद भी आगे बढ़ते हैं क्योंकि आपकी सोच पॉजिटिव है। जो इंसान सकारात्मक सोच के साथ हमेशा मेहनत करता हो, जो इंसान सकारात्मक सोच के साथ हमेशा आगे बढ़ने की सोचता हो, वो जीवन में कभी हार मान ही नहीं सकता, वो हमेशा जीवन में आगे बढ़ेगा। इसलिए लाइफ में कभी भी अगर कोई आपके पास हेल्प के लिए आए तो उसे प्लीज़ मना ना करें, बिना हिचकिचाहट के निस्वार्थ भाव से उसकी मदद करें। और आप ऐसा करते हैं, आपका दिल बहुत दयालु है, बहुत जल्दी आपको किसी पर भी दया आ जाती है और आप अपने सामर्थ्य के अनुसार लोगों की मदद करते हैं। तो चलिए, आपका भविष्य बड़ा उज्जवल है, बिल्कुल टेंशन ना लें। सेकंड नंबर की बात करें, जिन्होंने टेन नंबर का कॉइन चूज़ करा है, तो आपका भाग्य आपको क्या बनाना चाहता है। आपके लिए बोलना चाहेंगे कि कभी-कभी आप बहुत ज़्यादा ऊंचा सोचने लग जाते हैं, बहुत बड़े-बड़े ख्वाब आपके चालू हो जाते हैं, जिस वजह से कई बार आपके सपने भी टूटे हैं और कई बार आपके कार्यों में रुकावटें भी आई है, क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा सोचना मतलब अपने अब जो कहते हैं ना, अपनी कैपेसिटी से भी ज़्यादा सोचना, अपनी क्षमता के अनुसार, क्षमता से भी ज़्यादा आप कार्य करने की सोचते हैं, अपने सपनों को बहुत ज़्यादा बड़ा देखना खराब नहीं है, गलत नहीं है, लेकिन उन सपनों को पूरा करने में फिर समय लगता है, जो समय आप नहीं दे पाते। आप हड़बड़ाहट करते हैं, जल्दबाजी करते हैं, जिसमें आपके काम बिगड़ते हैं और फिर आपका सपना टूटता है। सपना पहले छोटा देखें, छोटा सपना जैसे ही पूरा होता है फिर उससे थोड़ा बड़ा देखें। ऐसे करके आप स्टेप बाय स्टेप अगर जीवन में चलेंगे ना तो कभी आपके सपने टूटेंगे ही नहीं। लेकिन एकदम से छलांग लगाना थोड़ा आपको दिक्कत दे सकता है। थोड़ा लालची भी हो रहे हैं, दिन प्रतिदिन लालची हो रहे हैं, लालच बढ़ता जा रहा है पैसों के प्रति, ज्वेलरी के प्रति या और किसी मामले में भी। लालच को थोड़ा साइड में रखना है। नेगेटिविटी हावी हो रही है, थोड़ा सा ईगो आ रहा है आपके अंदर। कहते हैं कि ईगो और अहंकार इंसान को बर्बाद कर देता है, ठीक वही दोस्तों आपको ध्यान रखना है। किसी भी चीज़ का, ज़रूरी नहीं सिर्फ धन का, किसी भी चीज़ का ईगो हमारे अंदर नहीं आना चाहिए, चाहे हमारी पर्सनालिटी को लेकर हो, चाहे हमारी स्किल्स को लेकर हो। कुछ चीज़ आपको बहुत अच्छी आती हो और आप उसमें घमंड कर रहे हो तो वो चीज़ भी नहीं होनी चाहिए। हर चीज़ को लाइटली लेना है, नॉर्मल लेना है। अगर कोई आपके पास आता है अपनी हेल्प के लिए तो प्लीज़ अपने बजट के अनुसार, अपने सामर्थ्य के अनुसार जो आपसे बन सके वो आपको मदद करनी चाहिए।
आपका भाग्य बता रहा है कि बहुत जल्द आप वो बनोगे जिसके लायक आप हो, लेकिन फ़िलहाल आप वो बनना चाहते हैं जो संभव नहीं है। हो सकता है संभव, ज़रूर हो सकता है संभव, ऐसा नहीं कि दुनिया में कुछ इम्पॉसिबल है, लेकिन मेहनत मेहनत करनी होगी, सोच पॉजिटिव रखनी होगी, अपनी जिम्मेदारियों को समझना होगा, अपने लक्ष्य को कंसंट्रेशन पे लाना होगा। कंसंट्रेट नहीं होता, आलसी बहुत ज़्यादा, फिर बड़ा लक्ष्य कैसे मिलेगा, बड़े सपने कैसे पूरे होंगे? होंगे जो बनना चाहते हो वो हो सकता है, लेकिन आपको कुछ चेंजेस अपनी लाइफ में करने होंगे, कुछ पॉजिटिविटीज़ लानी होगी, कुछ लाइफ में व्यवहार में चेंजेस लाने होंगे। ये चीज़ें आप करके देखिए, आप जीवन में सक्सेस ज़रूर होंगे। तो प्लीज़ टेंशन ना लें, भाग्य बिल्कुल आपके पक्ष में है, भाग्य बल भी मिल रहा है आपको। ज़रूरत है तो थोड़ी सी मेहनत और व्यवहार में परिवर्तन करने की, अहंकार ना आने दे, गुरूर ना आने दे, बाकी सब कुछ ठीक है, सब कुछ बेस्ट है। थर्ड नंबर की बात करें, जिन्होंने भी थर्ड नंबर यानी कि एक रुपये का कॉइन चूज़ करा है, आपके लिए देख लेते हैं आपका भाग्य आपको क्या बनाना चाहता है, क्या कह रहा है, क्या है सच्चाई। दोस्तों, जिन्होंने भी एक रुपये का कॉइन चूज़ करा है उनके लिए Tarot कार्ड कह रहे हैं कि आप हमेशा नीचे से ऊपर उठने पर विश्वास करते हैं, कभी भी आप डायरेक्ट ऊपर पहुंचने की कोशिश नहीं करते हो। आप हमेशा ये कोशिश करते हो कि जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो स्टेप बाय स्टेप चढ़ते जाओ और हमेशा सबका सम्मान करो, जो भी रास्ते में मिले सबका सम्मान करते चलो। आप कभी भी अगली सीढ़ी पर अगर पहुंचते हो तो नीचे वाली सीढ़ी के लोगों को कभी भी घमंड आपको फील नहीं आता और सबसे अच्छे से बिहेवियर करते हो आप। ठीक है, आपका व्यवहार बहुत अच्छा है, बहुत पॉजिटिव सोचते हो आप, लेकिन संघर्ष इतना झेला है लाइफ में, फाइनेंशियल कंडीशन इतनी ज़्यादा हालत आपने ख़राब देखी है कि आपका माहौल काफ़ी हद तक नेगेटिव भी हो चुका है। तो वो नेगेटिविटी अभी भी थोड़ी बहुत है जो कभी-कभी आपको दिक्कत दे देती है। तो आपको मेडिटेशन करना चाहिए, योगा ध्यान करना चाहिए, जिससे कि जो ये प्रॉब्लम है ये काफ़ी हद तक दूर हो सकती है। तो देखिए, सबसे पहले तो ये बताना चाहेंगे कि बहुत अच्छी सोच है आपकी, आप कभी भी दिखावे पर ध्यान नहीं देते हैं, आप कभी भी लोगों को बहुत ज़्यादा बोलने पर या किसी को समझाने पर ध्यान नहीं देते। आपका एक ही थॉट है, अगर कोई समझे तो ठीक, अगर कोई नहीं समझे तो ठीक। कभी भी आप किसी को बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं करते हैं, लेकिन जिससे भी प्यार करते हैं दिल से करते हैं। तो अगर लाइफ में कुछ बनना चाहते हैं तो वो आप ज़रूर बनेंगे। थोड़ा सा भाग्य का बल आपको मिल जाए तो वो कैसे मिलेगा? आपको थोड़ा अपने अंदर परिवर्तन करना होगा, आपको थोड़ा डोनेशन करना शुरू करना होगा, ज़रूरतमंदों की मदद करना शुरू करना होगा। इससे क्या होता है ना कि धन में बढ़ोतरी होती है।
आपको डेली मंदिर जाने की आदत डालनी होगी। अगर आप जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं जाते तो लेकिन प्लीज़ आपको डेली ये चीज़ करनी चाहिए। इसी के साथ क्या होता है कि हमें थोड़े अंदर से एक पॉजिटिविटी मिलती है। जब भी हम मंदिर जाते हैं ना, देखिएगा हमारे अंदर एक अलग ही माहौल क्रिएट होता है जो बहुत ज़रूरी है लाइफ में। तो ये चीज़ आप ज़रूर करके देखिएगा। बाकी आपका भाग्य आप जो बनना चाहते हैं उसमें आपका ज़रूर सपोर्ट करेगा, ज़रूर आप बनेंगे। लेकिन सिर्फ ज़रूरत है तो आपको अपने स्किल्स को डेवलप करने की, अपनी सोच को डेवलप करने की, अपने आप को पॉजिटिव बनाने की। गुस्सा नहीं करना है। अगर दुनिया आलोचना कर रही है, आपके बारे में भला बुरा बोल रही है तो सुनिए, समझिए कहाँ तक उनकी बातें सही है, या वो जो कह रहे हैं वो जलन के मारे कह रहे हैं, अभी आपका अच्छा समय चल रहा है तो लोग आपसे जल रहे हैं, कुछ भी हो सकता है। तो बिल्कुल लाइटली लें इन लोगों को, ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना है माइंड में, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी के जयकारे लगाएं, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।